इसके पहले इसके पहले गारब वीडियो जो अलोड़ी अप्लोड कर चुका हैं अगर आप उसे देखना चाहें तो उसका लिंक जो आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से जो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और इस सीरीज में 1000 सेलेक्टेट कोशन आंसर कर रहा है जो के इस पेसर एलबे लोको पाइलट गुरुप डे और बाकी अधर सभी कमटेटिव एक चामस के लिए काफी महत्तपूर्ण है तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चनल को नहीं करा है तो प्लीज आप मारे चनल को जरू सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में जो है बेल आइकन भी ओन कर लिजेगा तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह सभी important questions है तो आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से और लास्ट एक जुरूर देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक चुरूर कर तो चले दोस्तों देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रस पहला प्रसन है सोने को कठोर बनाने के लिए उसमे क्या मिलाया जाता है वो मिलाया जाता है दोस्तों तामा या चांदे सोने को कठोर बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है दोस्तों तामा या चांदे ठीक है नेस्ट कोश्चन है अभूसन बनाने के लिए किस सोने का उप्योग होता है वोता है दोस्तो 22 करेट सोने का ठीक है नेस्ट कोश्चन है सुध सोना कितने करेट का होता है वोता है दोस्तो 24 करेट का सुध सोना कितने करेट का होता है दोस्तो 24 करेट का और अभूसन बनाने के ल को कहा जाता है नेस्ट कोश्चन है स्वान लेपन में किसका प्रयोग विधुत अपघट्य के रूप में होता है वोता है दोस्तों पोटेसियम औरी साइनाइट का ठीक है नेस्ट कोश्चन है सर्फ विश्रोधी सुई बनाने में किसका उपयोग होता है वोता है दोस्तों आर जाता है वो जाना जाता है दोस्तो पारे को ठाने को सबसे अधिक अस्थाई तत्व क्या है वह दोस्तों सिसा आधिक अस्थाइत तो क्या है दोस्तू सी सट नेस्ट को सेने किस मिस्र धातू का उप्योग गोली बनाने में होता है वोता है दोस्तू लेड आर्सेनिक है ठीक है नेस्ट को सेने जल पर तरने वाली धातू कौन सी है वह दोस्तू सूडियम जल पर तरने वाली धातू कौन सी है दोस थोती है वह दोस्तों एलमूनियम ठीक है न Canadians question है एंटीमनी मनी क्या है दोस्तों एंटीमनी एक परकार का उप नेस्ट कोशन है कौन सी धातू अर्थचालक की भाती ट्रांजिस्टर के रूप में परियुक्थ होती है वह दोस्तू जर्मिनियम कोशन है किस रेडियो धर्मी तत्वा के भारत में विसाल भंडार है वह दोस्तू थोरियम का ठीक है नेस्ट कोशन है कलपकम के फास्ट बिरेडर रेक्टर में कोण सा तत्वा इंधन के रूप में परियुक्थ होता है वह दोस्तू समरिध यूरेनियम ठीक है नेस्ट कोशन है समाने किस्म का कोईला कौन सा है वह दोस्तो बिटुमीनस कोईला समाने किस्म का कोईला कौन सा है दोस्तो बिटुमीनस ठीक है नेस्ट कोशन है हाईलोजन से सबसे अधिक अभिक्रिया कौन करता है वह दोस्तो फ्लोरीन हाईलोजन से सबसे अधिक का विक्रिया कौन करता है दोस्तो फ्लोरीन ठीक है नेस्ट कोशन है कौन सतत्व बर्भान में सबसे अधिक मात्रा में पाय जाता है वह दोस्तो हाइड्रोजन नेस्ट कोच्चन है हिमोगलोबिन में उपस्ति धातु कौन सी है वह दोस्तो लोहा हिमोगलोबिन में उपस्ति धातु कौन सी है दोस्तो लोहा नेस्ट कोच्चन है संचायक बैटरियों में कौन सी धातु का प्रियोग करते है वह दोस्तू सीजा, संचाईग बेट्रेम कोंसे धातू का प्रियोग करते है दोस्तू सीजा пятु नेस्ट क्योशन है, वाई आनके निर्माण में क् Leonard कोंसे धातू उप्यूख्थ होती है वह दोस्तू, प्हली डियम ठीक है नेस्ट कोश्चन है एड़ा मुत्प्रिरा किस धातू का नाम है वह दोस्तो प्लेटिनम का एड़ा मुत्प्रिरा किस धातू का नाम है दोस्तो प्लेडिनम का ठीक है नेस्ट कोश्चन है मायोगलोबिन कौन सी धातू होती है वह होती है दोस्तो लोहा नेस्ट कोश्चन है समूद्र में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है वह है दोस्तु सोडियम समूद्र में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है दोस्तु सोडियम ठीक है नेस्ट कोच्छन है धातों की प्रकृति कैसी होती है ओती है दोस्तों बिद्धुत धनात्माग धातों की प्रकृति कैसी होती है दोस्तों बिद्धुत धनात्माग ठीक है नेस्ट कोच्छन है पितल में कौन सी धातों होती है ओती है दोस्तों तामा उजस्ता ठीक है नेस्ट कोचन है किस सीसे का उप्यो क्रित्री बंगो के निर्माण में किया जाता है वह दोस्तों कार्बन सीसे का ठीक है नेस्ट कोचन है लिथार्ज किसे कहा जाता है देखे दोस्तों लिथार्ज जो है लेड अकसाइड को कहा जाता है काफी महतपूल कोचन है दोस्तों ने किसे कहा जाता है दोस्तो यूरेनियम को ना है भारत में ऊरीनियम का सरवाधिक उत्पादन किस रज्सें में होता है वो दोस्तो जहर खंड में यह काफी महतफूर को सेन दोस्तों कई बार एक चाब में पूछा भी क्या है नेस्ट कोश्चन है सौर सेल बनाने के लिए किस धातू का उप्योग किया जाता है दोस्तों इसमें बताना है कि सौर सेल बनाने के लिए किस धातू का उप्योग किया जाता है दोस्तों चार अप्शन आपके सामने तरह आप बस वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, थैंक्स पर वाचियों